आप सभी को मेरा नमस्कार, मेरा नाम है अपसे कुमारा स्वागताप का मैथ्समेनिया पे तो आज हम लोग SICI का डिफरेंस और CICI का डिफरेंस पढ़ने वाले हैं यह आपका पिछले दो सालों में नहीं आया है, लेकिन 2018, 2019, 2020, 2021 हर बार आया है तो इसके आने के चांसे बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और यह आज के बाद आपको यह बहुत ही ज़्यादा आसान कॉंसेट लगेगा मैं आपको बहुत ही डिटेल में चीज़े समझाऊंगा, तो उसकार हम एक लाइन में सारी चीज़े उड़ाएंगे ठीक है, तो एक information आपको और दे दे रहा हूँ, कि आप मैंसे जिसके पास भी testbook का pass pro नहीं है, आप ले सकते हो, तो कि अब इसका price का ज़्यादा drop हो गया है तो आप SHEK 12 code का यूज़ करोगे, तो आपको ये सिर्फ 307 का मिल जाएगा, yearly, इसमें आप previous year papers सब कुछ access कर पाऊगे, क्योंकि ये pass pro है, जब भी आप लेना pass pro ही लेना, जिसे आप previous year papers वगयरा, section wise, subject wise सब कुछ access कर पाऊगे, ठीक है, आपके MTS का notification आगे, आपका social means का exam आना है, आपका CGL pre का exam आना है, आप सब के भर-भर के mocks दे सकते हैं, और mocks दो, daily mocks दो CGL के लिए, अगर नहीं दे सकते हैं, तो एक तो आपको daily basis पर देना लिए, ठीक है, तो इसका मैं description में लिंक में डाल दूँगा, आप वहाँ से direct भी purchase कर सकते हैं, तो शुरू क यहाँ पर 3 साल के लिए, और बिल्कुल basic methods निकालेंगे, उसका मैं आपको कुछ चीज़े दिखाऊंगा, तो सबसे पहले CI निकालते हैं 2 साल के लिए, तो हमें principal दिया है 10,000, तो इसका 10% आपका हो जाएगा 1000, और फिर यह 1000 ऐसे लिखते हैं, और इसका 10% लिखते हैं, जो दोस हो आ जाता है, और फिर आप इसका 10% निकालते हो, तो आपका 10 साल के लिए, यह आपने क्या निकालते हो, CI तीन साल के लिए, तो मैं अगर आपको यहाँ पर कुछ बाते ही बताना चाहता हूँ, कि जो पहला वाला कॉलम होता है, यह आपका SI के लिखते है, अगर मैं य यह पूरा आपने क्या निकाला है CI, यह पूरा आपने निकाला है CI, तो अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि दो साल के लिए SI और CI का आप मुझे difference बता दूँ, तो आप क्या बताओगे, आप मुझे simply बताओगे, कि सर यह वाला जो है, यह है आपका SI CI का difference, क्योंकि यह पूरा SI में difference है, यह आपका क्या है, देखो यह आपका है CI, यह है आपका SI, और यह आपका है CI माइनस SI, यह आपका से तो difference between SI and CI, समझ में आ गया नो, तो मनला आपको अगर दो साल के लिए पूछ ले, तो आपका यह हो जाएगा, तीन साल के लिए पूछ ले तो आपका यह हो कैसे कर सकते हैं, देखो आपके, आखिर हमारा यही तो SI, CI में difference निकल क्या आया है, जिसमें मैं टिक कर रहा हूँ, अगर मैं highlighter से दिखाऊँ, तो यह आपका SI, CI का difference निकल क्या आया है, और यह है क्या, अगर मैं बात करूँ तो यह simply क्या है, यह है आपका principle, principle का 10% और इसका वही आपका SI, CI में difference है, दो साल के लिए, इतनी बाते क्लियर है ना, तो यहाँ पे आप बहुती easily निकाल सकते हो, और यहाँ पे आपको अगर दो साल से जागा दिया, तो आप basic से निकाल तो कोई दिक कदम है, आपसे 3 साल का पूछ सकता है, आपसे 3 साल का पूछ सकता है, तो आपको इस तरी किस करना है, otherwise आपको अगर 2 साल का पूछा है, तो principal का rate, suppose R दिया है, तो R into R upon है, ठीक है, यह मैंने कहलेगा, principal का R percent और उसका भी R percent निकाल जा तो यह आपका CI minus SI for 2 years आ चुका है, मेरे ग्याल से आपका doubt एकदम clear है, ठीक है, अब आज़ो हम कुछ questions करते ह इसको हम बाद में देखेंगे, जो पड़ेगे तो इसको हम पहले देखते हैं, तो हमें दिया है कि the difference between the compound interest and simple interest on X at 8.5% per annum for 2 years is इतना, तो मुझे X की value बतानी है, तो देखो 2 years के लिए तो मैं क्या निकालूँगा, X principal दिया है मुझे, तो X का 8.5% का 8.5% जो है, वही मुझ यह दिया है SICI का difference, तो यही आपका हो गया, अब यहां से आप बहुत ही easily solve कर सकते हो, यहां से आप 2 years, यह आप हटा दो, पूरा, तो यह 2980 हो गया, तो यह आप 17 into 17 से चला जाएगा, दस बचेगा सिर्फ, यहां पर आपका 5 into 5 बचेगा, तो आप देखर होगे, यह 25 चौ का और यहां से आपका 4000 आ जा रहा है, X की वेलू आपकी 4000 आ जा रही है, तो बताओ कितना आसान कर सकते हैं, आपको दिख रहा है, बहुत ही आसान कर सकते हैं, आजाओ next देखते हैं, तो next हम से क्या कह रहा है, मैं एक बार color change कर लो, the difference between CI, component annually and simple interest on a certain sum at 15% per annum for 2 years is इतना, तो म आप ऐसे direct 3 बटे 20 भी लिख सकते हो, तो इसका 15% का 15% की value ही मुझे, क्योंकि डिफरेंस दिया है, वह मुझे 1944 दिया, तो आप इसको काट दो ही, आपका 9 हो जाएगा, 9 दूनी 18, 9 एकन्ना और यहां पे 6, तो अब आपको निकालना क्या है, अब आपका प्रिंसिपल जो 20 आ चुका है कि नहीं, अब आप से कुछ और निकालना, आपको पुछा है कि, find the compound interest compounded annually in rupees on the same sum, sum मतले भी जो P की value हो, इस पे आपको compound interest निकालना है, दो साल के लिए 10%, तो दो साल का compound interest 10% सक्सेशिव लगा दो, तो 10 प्लस 10, प्लस 100 बटे 100, बलस 10 इंटू 10 बटे 100, आपको 21% निकालना, आपको compound interest निकालना, आपको compound interest निकालना है दो साल में, वह आपका 21% बेसिकली निकालना है, तो आपको 21% की value बता देनी है, तो देखो, यह 0 से 2 0 चला गया, और आपको यहाँ पर दिख रहा है, यह देखो, 6, 0, 4, 0, 3 different है, तो मैं सिर्फ unit digit चेक करूँगा, तो आपका यहाँ पर 6 आचुका है, यहाँ पर आपका 6 आएगा, और 6, 24, 4, तो मालब unit digit आपका 4 आना चाहिए, तो आपको यहाँ पर ऐसे answer आपका तुरे निकल के आखे, ठीक है, आसान है ने बिलकुट, मालब मैंने क्या बता है, मैं आपको फिर याद दिला रहा हूँ, SICI का जो difference होता है, दो साल के लिए, ठीक है, जो difference होता है दो साल के लिए, उस simple principle का, जो भी rate दिया है, का rate, is equals to SICI difference, for 2 years, ठीक है, आज हो next पर, next देखते है, क्या कर रहा है, अमिक borrowed a sum of इतना on simple interest, बोला ने वही amount compound interest पे लिया, समझ रहो, इसने simple interest पे लिया, इसने compound interest पे ल बोला को 160 ज्यादा पे करना पड़ रहा है, तो भाई यही आपका SICI में difference है, क्योंकि इसका CI पढ़ा होगा, simple interest पढ़ा होगा 2 साल के लिए, इसका compound interest पढ़ा होगा, तो इसको 160 ज्यादा देना पड़ रहा है, मतलब यह क्या है, यह आपका SICI का difference है 2 साल के लिए, तो हम पे 3 0 जा चुका है, और आपका R SQ के value 1600 बटे, आपके 25 आ चुकी है, तो आपको दिख रहा है R के value 40 बटे 5 आ चुकी है, जो की 8% आ चुकी है, आप बताओ, इसमें आपको कोई भी तकलीफ लग रही है क्या, बताओ, आसान आपको लग रहा है क्या है, अगर आपको असान आपका same उपर वाला ही type है, कोई भी difference नहीं है, बस हमें उपर 2 years देके compounded annually काहा था, और यहाँ पर हमें वही चीज आधे में shift कर दिया होला, वन year में adjust कर दिया गया, तो यहाँ पर 1 year देके हमें compounded half yearly काहा है, same उपर वाली ही चीज है, ठीक है, लेकिन अब आप मेंसे बहु निकालो, CI निकालो, अगर compounded annually है, तो वहाँ आपका same होगा, तो यहाँ पर देखो न, compounded yearly है, एक बार आपका yearly है, एक बार आपका half yearly है, तो yearly वाला आपका SI के ही equal है, ठीक है, तो basically यहाँ पर आपको जब आप compounded half yearly करोगे, तो आपका 4% रहेगा rate, तो basically आपको 3800 के 4% का 4% निकालना है बस, वही आपका else रहेगा, अगर आपको doubt है, तो आपको बहुत ही basic से संदा दे रहेगा, देखो, compound interest जब आप yearly निकालोगे, तो आप 7800 का 8% निकालोगे, जब आप half yearly निकालोगे, तो आप 7800 का 4% निकालोगे, यहाँ पी भी आप 4% निकालोगे, और इस 4% का 4% निकालोगे, यह 4% नहीं है, यह इस 4% का 4% है, यह बात आपको ध्यान रखने है, तो आप देखो कि यह 8% और यह 8% यह तो आपका same है, बस जो आपका difference आएगा, ओ आपका यह 4% का 4% ही आएगा, मतलब आपको इस इंपली 7800 के 4% का 4% निकालोगे, आपका यही answer है, तो यहां पर आप एक बार देखलो तो चार चौक 16 या पर यूनिट डिजिट देखो तो आठ चौक 32 और दो चौक आपका किता हो जाएगा तो आठ आपका दो में आ रहा है इन दोनों में अब इन दोनों में क्या होगा तो आप एप्रॉक्स से कर सकते हो जैसे अगर 16 है यह और 16 अठ इसको 8 मालो तो 16 आठ आपका 128 होता है तो 1-2-8-0 क्योंकि आपने इसको 80 माना है न तो 1-2-8-0 और यहां पे आपका 12 पांट सम्थिंग आगा तो 12 पांट सम्थिंग आ रहा है यह आ तो आपका B वालो आप्सन से हो जागा आपको पूरी क्याल्कूलेशन करने की यह आपका compounded annually है तो 5% आपका compounded half yearly हो जाएगा मला आपको 5% का 5% जो है वह आपको इतना दिया है सेम उपर वाली बात है हमने यह सेम तो सेम यही चीज़ किया ठीक है तो आपको यहां पे suppose principal P है उसका 5% का 1-20 आपको दिया है 88.80 तो आपका यह 2-0 से आप इस point को हटा दो और अब आपका जो principal आचुका है वह आपका 88.80 into 4 आचुका है principal हम से क्या का है कि what is the simple interest on a same sum for इतना years at the same rate तो rate आपको दिया है तो यह आपका P हो गया है तो P into R into T T क्या है आपका 5 बटे 3 divided by 100 बस आपको इसकी value निगालने तो आपको दिखर आओगा भाई 2-0 क्या आपका 2-0 चार चुपा है आपका 3 से यह चला जाएगा आराम से तो 3 से कितनी बार जाएगा 3 2 6 3 9 27 यह 6 और यह आपका 5 चोग है 20 5 चोग 20 है ना तो इसको into 20 कर लो तो जाएगा यह आपका क्या जाएगा यह आपका जाएगा यह आपका simple interest तो आपका 5920 यह आपका correct answer आ जाएगा clear है ना आसान साना आ आजाओ next यहाँ पर सबसे पहले में क्या बथाएगा कि आपको compound interest निकालना है पहला वाला column हटा देना यह जो column है पहला वाला इसको अटा देना तो आपका जो बच गया आपका यह पूरा आपका क्या जाएगा SICI में difference वही चीज़ करेंगे आजओ next हाँ तो यहाँ पर क्या है यहा 100 का 2 बटे 5 कित्ता आजाएगा तो आपका यह कित्ता 8 दूनी 1600 का 5 कर दो तो 5,3 और 220 तो 320 आपका आजाएगा फिर इसका 10% निकालना है 10% आपका क्या 160 लेकिन 160 का 2 बटे 5 तो आपका कित्ता जा रहा है 320 बटे 5 कर तो आपका 6,4 आजाएगा तो यहाँ पर 6,4 आजाएगा और इसका भी 10% लेकिन 10% का भी क्या दो बटे 5 तो 8 दो नी 16 और 16 बटे 5 करोगे तो आपका क्या जाएगा 3.2 तो आपको वैसे दिखे रहा है 0.2 आना चाहिए तो 0.2 आपका दिखो यहां पे आ रहा है 0.2 तो आपका यह answer आजएगा ग्यूकि आपको पता है तो यह पूरा है आपका CI तो डिफ्रेंस क्या होगा यह आपका SI और CI में डिफ्रेंस है और आपको एक बात दिखी भी रहा है कि आपका यहां पे 0.2 तो हमेंसा आएगा तो point 2 आपका एक ही मैं तो यहां से आपका answer यह हो जाएगा बिल्कुल सही ठीक है आज वो next देखते है next देखो हमसे क्या कहा रहा है कि a certain sum is deposited for 4 years at a rate of 10% per annum on compound interest compounded involi the difference between the interest at the end of 2 year and that at the end of 4 year इस इतना दिया है मुझे तो मुझे आप पर sum बताना है तो यहां पर मुझे पहली बात तो CIE का difference दिया है CIE का difference दिया है 2 साल और 4 साल का तो आपको यहां पर अगर मैं समझाने की कोसिस करूँ तो suppose मेरा यह जो है यह मेरा 2 साल का CIE है ठीक है और यह जो मेरा है यह 4 years का CIE है तो इसका जो difference है यह यह आखिर क्या है तो यह basically यह basically 2 साल के बाद जो अगले 2 साल में आपको compound interest मिला है उसी के विज़े से difference आया है तो वही difference की value आपको दिया है तो basically आपको 2 साल के बाद जो अगले 2 साल CIE आ रहा है उसी की value आपको दिया है वहाँ से आप सब easily निकाल सकते तो यहाँ पे अगर मैं आपको कुछ बाते और समझाने कि क्या मैं question के थुरू ही समझाता हूँ आपको एक बार पता है कि जैसे कर मुझे तीसरे साल का compound interest निकालना है तो जो 2 साल के बाद amount हो रखा है वह मेरा principal की तरह काम करेगा क्योंकि आपको पता है जो compound interest में जो principal होता है हर साल reference होता है ठीक है क्योंकि आपको पता है interest पे interest परता है यह सारी बात आपको पता है तो अगर मैं जैसे मुझे यहाँ पे suppose मुझे principal दिया है P तो यहाँ पे मेरा 10% है तो एक साल के बाद amount हो जाएगा इतना दो साल के बाद यह amount हो जाएगा इतना यह दो साल के बाद amount हो चुका है और इसी amount पे मुझे अगले दो साल का CI निकालना है अगले दो साल का CI निकालना है वही आपका difference हों का 4 साल और 2 साल के बीच में ठीक है और उसी की बेरों आपको दिया तो आपको पता है कि ये आपका क्या करेगा ये आपका principle की तरह काम करेगा कि नी और इसी principle पे आपको अगले 2 साल का CI निकाल देना है कि नी अगले 2 साल का CI क्या है 10% rate है तो successive लगा दो 10 प्लस 10 प्लस 10 इंटो 10 बटे 100 ये आपका successive आच चुका है ठीक है तो ये successive आच चुका है बिसिकली 21% आपको निकालना है मलब इस principle पे simple आपको 21% निकालना है उसी की value ये दी है अगर आपको थोड़ी confusion लग रहा है तो आप दोबारा सुनो आपको सब कुछ clear हो जाए ठीक है तो इसको अगर मैं erase कर दूँ तो simple आपको इसका 21% निकालना है तो ये आपका क्या है ये आपका अगले 21 बटे 21 बटे 100 निकालना है आपको इसको 21 से काड़ दो तो आपका आजाएगा 42 फिर आपको इससे काड़ दो आपका ये चला गए 2 तो आपका क्या आ रहा है तो आपका ये वाला ये वाला एंसर से हो जाएगा ठीक है अगर आपको confusion है दोबारा सुन लो आपको बिल्कुल detail में वह तो अच्छे समयना चीज़े बताई है ठीक और सबसे easy तरीका इसको solve करनेगा आज ओ next क्या का है और sum of 15,000 इस length at 60% per minimum compound interest what is the difference between the compound interest for second year and third year तो second year, third year में मतलब क्या है ये second year है ये 2 साल का CI है ये आपका 3 साल का CI है तो मलब जो 2 साल के बाद जो अगले 1 साल में जो आपका compound interest है वही आपको निकालना है वही उसी के वज़े से difference आया है तो ये जो आप 3 साल पे जो CI आया है वही तो निकालना है आपको जो तीसरे साल पे CI है उसके लिए 2 साल का जो amount की तरह काम करेगा कि नी तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा 15,000 है मेरे पास मैं पहले 16 परसंट है तो 29 बटे 25 इंटो 29 बटे 25 ये क्या आपका 2 साल के बाद amount आ चुका है जो तीसरे साल के लिए principal की तरह काम करेगा और आपको तीसरे साल का है तो आपको इसके थर्ड ये का चार बार में ठीक है और अगर आप इसको न इसको आप चार इन तो चार कर तो नीचे आपका 100 आ गया है तो नीची आपका 100 आ गया है उपर आपका 0 आने रहा दो के बाद नहीं है आपको डॉलाइब करने की पूरी जवरत नहीं है ठीक है आजओ नेक्स पे तो देखो नेक्स हम से क्या कर रहा है कि what is the difference between the compound interest compounded yearly and compounded half yearly for 18 months at 20% on a sum of इतना तो यहाँ पर time बगएरा सब सेम है बस यहाँ पर yearly और half yearly है तो इसको आप एगदम basic से कर सकते हो कि 20% पर CI निकाल लो 1.5 साल के लिए और यह बार compounded half yearly मेरा 10% तीन बार आपका आएगा उस पर आप CI निकालो उसका difference निकालो तो आपका answer आजाएगो दूसरा तरीका मैं को एक तरीका और बता दे रहा हूँ जिसे आपको एक concept भी समझ में आजाए कि जो CI का difference होता है वो basically amount का difference होता है जैसे मानलो अगर मेरा एक skim साथ amount A1 आया है दूसरे skim के साथ मेरा amount A2 आया है तो मैं अगर इस amount का difference निकालो ठीक है तो यह जो amount होगा यह principal plus interest होगा कि नहीं और यह आपका principal plus दूसरा interest होगा क्योंकि इसके साथ दूसरा इंटरेस्ट होगा क्योंकि इसके साथ मैं यहां पर एक बार compounded yearly करके amount निकालोंगा और एक बार compounded half yearly करके amount निकालोंगा और मेरा फिर मैं उसका subtract कर दोगा तो मेरा CI का difference आजाएगा तो देखो मुझे principal दिया है 12,000 तो आपको पता है half yearly वाले में ज़्यादा amount आएगा तो उसको मैं पहले लिखता हूँ तो half yearly में क्या है यह 10% और देट साल के लिए परसेंट तीन बार हो रहा है तो amount किता हो जाएगा 11 बटे 10 into 11 बटे 10 into 11 बटे 10 यह मेरा amount आजे को half yearly amount आज चुका है यह मेरा amount है half yearly ठीक है अब मैं निकालूँगा amount yearly वाले पर तो yearly वाले पर मेरा principle इतना था अब देखो जो पहले साल आपका पूरा 20% पड़ेगा तो आपका 12 बटे 10 बटे 10 बटे हो जाएगा यह एक साल के बाद है फिर अगले में एक साल नहीं आधा साल ही जाना है क्योंकि यहां पर 18 मंट है तो मुझे आधे साल ही जाना है मलब यह 20% नहीं जाके 10% ही जाना है तो आपका यह into 11 बटे से सुझाएगा और यह आपका क्या चुका है यह आपका amount है half yearly पर डिर साल के लिए यह आपका amount है yearly पर compounded yearly पर डिर साल के लिए इसका difference निगाल तो आपका CI वाला difference आ जाएगा तो आपको 3 0 से आपका 3 0 गया 3 0 से आपका 3 0 गया यहां पर आपका 2 0 से 2 0 गया तो आपको देख रहा होगा यहां पर जो इकाई वाला अंक आ रहा है वह दो आ रहा है और यहाँ पर जो आपका इकाई वाला अंकार वो जीरो आ रहा है ठीक है तो आपको जो इकाई वाला अंकार आना चाहिए वह आपका दो आना चाहिए जो आपका एक ही में है तो आपका यह वाला एंसर सही हो जाएगा ठीक है आजाओ अब हमारा यह आखरी पूछे तो आपको जैसे आपको निकाल देना है और आपको पता है कि जो यह है यह आपका एसाई का डिफरेंस होता है यह आपको तब करना है जब आपका दो साल से जाला दिया हो अगर आपको दो साल का कुछ है तो simple जो भी आपका प्रिंसिपल है उसका रेट का रेट यह आपका दो साल के लिए SI और CI का डिफरेंस आ जाएगा फिर हमने CI-CI का डिफरेंस देगा CI-CI का डिफरेंस का अगर मुझसे पूछ ले कि 4 साल और 5 साल में आप CI का डिफरेंस कुछा देगा तो मैं 4 साल के एमाउंट पर पहुच जाओंगा तो यह एमाउंट हो गया और इस पे मैं आर परस्टन निकाल दूँगा तो यही मेरा 4 और 5 साल का डिफरेंस आ जाएगा अगर मुझसे 4 साल और 6 साल का डिफरेंस पूछे तो मैं क्या करूंगा चार साल के एमाउंट पर पहुच जाओंगा तो यह ए 4 का अमलाब है 4 साल के बाद जो एमाउंट है और इसके अगले दो साल का में कैं निकालांगा compound interest इस amount पर अगले 2 साल के लिए compound interest निकालांगा तो यह amount पर आप principal की तरह काम करेगा और इस principal पर आपको बहुत आसान है निकालना तो इस तरीखे से आपको करना है ठीक है? ठæंक यू सो मथ बता देना आपको class यासी लगे